हवा से ड्रोन शॉट्स हम देखेंगे तो ऊपर से काफी सुंदर घना जंगल की तरह दिखता है।
हाँ जंगल, ये जंगल ही है, आप समझ लो आप अपने खेत में जंगल लगा रहे हैं प्रोटेक्शन के लिए।
चंदन वगैरह लगाते तो चोरी होने की संभावना होती है, उसमें ध्यान रखना है, इसमें तो वैसा कुछ सिस्टम है नहीं।
जी जी। जी।
एक बार लगा दो सीधा हार्वेस्टिंग पे।
मेंटेनेंस
9000 हमें पर प्लांट का यील्ड मिलेगा। 36 लाख रुपए हुआ एक एकड़ का 10 साल में।
छत्तीस दस साल में।
ये ऐसा कौन सा प्लांट है दोस्तों, ये कौन सा प्लांट है, इसमें कोई फल नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है, दस दस साल तक इसको ऐसे ही खड़ा रखना पड़ता है। ये देखिए मेरे पीछे आपको दो लाइन में दिखेगा, आपको लगेगा कि सुपारी का फार्म होता है ना, अरकनट का, उस तरीके से आपको दिखेगा, लेकिन वैसा नहीं है दोस्तों। इस प्लांट का नाम है, इस ट्री का नाम है melia dubia, इसको malabar neem भी बोला जाता है, लेकिन इसकी खेती की गई है वो भी ब्लैक सॉइल में। ये देख सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ब्लैक सॉइल में यहाँ पे ऐसी फार्मिंग क्यों की गई है जो कि ज़मीन काम में आएगी, तो भैया ये चिपचिपा ज़मीन है, चिपचिपा ज़मीन में यहाँ पे पानी ज़्यादा बैठता है तो और कोई फसल नहीं हो सकती। तो ये 10 साल 15 साल ये melia dubia को रख के क्या फ़ायदा हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, जिस इसके बारे में जिनको जानकारी है उनसे हम डिटेल में पूछेंगे। सर नमस्कार।
नमस्कार सर।
तो हमारे साथ यहाँ पे विक्रांत जी है, अहमदनगर में शिरडी के पास में हम हैं। इनकी संकेत नर्सरी नाम से नर्सरी भी है और इनके बारे में अगर बात की जाए तो ये IT engineer हैं और अभी नर्सरी देखते हैं।
खेती।
इनको agriculture में बहुत ज़्यादा मतलब <laughs> क्या बोलते हैं उसको, रस है <laughs> हमारे मराठी में बोलते हैं। इनका जो नर्सरी का वीडियो है अलग से हमने डिटेल में बनाया है, वो जाके आप देख सकते हैं। तो सर पहला तो सवाल मेरा ये है कि ये melia dubia कहाँ लोग लगा सकते हैं?
देखिए सर, ये आ, कोई फल का प्लांट तो है नहीं, ये लकड़ी के लिए ज़्यादातर लगाते हैं लोग।
जी। अच्छा, ये जो बुंदा है, हमारे मराठी में बुंदा इसको बोलते हैं, ये स्टम्प भी बोल सकते हैं।
हम्म। स्टंप है।
तो ये स्टम्प को एज ए लकड़ी इस्तेमाल करते हैं, क्या जलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं?
जी, ये फास्टेस्ट ग्रोइंग प्लांट है लकड़ी में, लकड़ी की के प्रजातियों में।
अच्छा,
ये प्लांट अभी आप देख सकते हैं तीस फीट हाइट हो गया है।
हाँ, कितने साल का है ये?
ये लगभग सात साढ़े छः सात साल का प्लांट है।
7 साल का प्लांट है।
हाँ, ये इसकी हाइट तो तीस फीट पाँच साल में ही हो जाती है।
वाह,
फिर एक टाइम के बाद इसका स्टंप अभी भरना शुरू हो गया है।
इतना मोटा हो जाएगा,
हाँ, ये लगभग हो जाएगा। इसको हमने ये ज़मीन में इसलिए लगाया कि ये ज़मीन बाकी फसलों के लिए इतनी फ़ायदे की नहीं थी।
बाप रे।
ये ज़मीन पानी बहुत पकड़ती है, तो ऐसी ज़मीनों में लकड़ी का प्रयोग करना बहुत ही अच्छा रहेगा।
नहीं है, पानी ज़्यादा पकड़ रही है।
तीन साल हमने छोटे फसलें ली और अभी ये दस साल बाद इसका हार्वेस्टिंग होगा।
मतलब इंडिया के किसी भी कोने में melia dubia की फसल लगा सकते हैं।
लगा सकते हैं जहाँ आपको वेस्ट लैंड है, जहाँ आपको पानी ज़्यादा है और किसी किसानों के पास बहुत सी ज़मीन होती है, तो ये ज़मीन ये लॉन्ग टर्म की फसल है।
हम्म, मतलब ये लॉन्ग टर्म की फसल है, इसमें समय देने की जरूरत नहीं है, मेहनत नहीं है,
मेहनत बहुत ही कम है इसमें। इसमें दो तीन बार आप अगर अच्छे से छटाई कर दे तो ये प्लांट सीधा जाएगा।
किनारे किनारे से छटाई कर देंगे तो।
जी, हमने ये दस बाय दस पे इसका प्लांटेशन किया है।
अच्छा, मतलब यहाँ पे इधर 10 है उधर 10 है, ऊपर से अगर हवा से ड्रोन शॉट्स हम देखेंगे तो ऊपर से काफी सुंदर घना जंगल की तरह दिखता है।
अब इधर दस है, आप कहीं हाँ जंगल, ये जंगल ही है, आप समझ लो आप अपने खेत में जंगल लगा रहे हैं।
इसमें इंटरक्रॉपिंग ले सकते हैं,
इसमें चार साल हमने पूरा इंटरक्रॉपिंग भी लिया है, सोयाबीन, प्याज, गेहूँ, ये सब अनाज की खेती हमने की है।
इस स्पाइसेस भी ले सकते हैं, इसके ऊपर चढ़ सकता है वो मिरी वगैरह होता है वो
स्पाइसेस ले सकते हैं। जी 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 जी, ये इसका यूज़ भी हम कर सकते हैं बेल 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 वर्ग के लिए, इस ये स्टम के लिए।
बेल वर्ग के लिए।
जी, ये melia dubia malabar neem बोलते हैं इसको।
ठीक है, ये कौन सी वैरायटी है
ये खासकर कर्नाटका और आंध्र में अच्छे से डेवलप होती है।
और इसकी लकड़ी कहाँ पे इस्तेमाल होती है?
ये लकड़ी दो ये furniture में यूज़ होती है।
हम्म।
इसके बाद कंबस्टिबल फ्यूल जो यूज़ होता है फैक्ट्री में, ये लकड़ी बायो बायोमास ब्रिगेड में यूज़ होती है और furniture में बहुत अच्छे से इसको रेट भी मिलता है।
हम्म। अच्छा, तो अच्छा मुझे ये बताइए, यहाँ पे एक लाइन में पूरे के पूरे प्लांट, यहाँ पे कितने प्लांट है लमसम,
हम्म। ये लगभग एक हज़ार प्लांट है।
कितने एकड़ में है ये?
ये ढाई एकड़ में है।
ढाई एकड़ में एक हजार प्लांट है। एक प्लांट की कीमत क्या है ये?
एक बीस से पच्चीस रुपये छोटा साइज़ का प्लांट, पच्चीस रुपये में प्लांट है।
अच्छा, बीस रुपए का दोस्तों प्लांट है, ढाई एकड़ में एक हजार है, दस बाई दस पे लगाना है। आइडियल स्टैंडर्ड कितने पे लगाना चाहिए?
दस बाय बारह, दस बाय चौदह पे थोड़ा दूर रहेगा तो भी चलेगा।
मतलब दूर ही रहना चाहिए।
अच्छा प्लांट।
तो लगाते समय कोई खाद डालना है कि सीधा लगा देना है?
खाद खाद तो डालते ही हम, सुपर फॉस्फेट और नीम केक, इसका ही पत्तों का जो केक बनता है वही डालते हैं।
<laughs>
और फिर उसके बाद इसको अच्छे से ग्रो होने के बाद दो तीन बार प्रूनिंग करके, इसको पानी की रिक्वायरमेंट बहुत नहीं है, कम पानी में भी ये चलेगा, ऐसा क्रॉप है।
अच्छा, कम पानी चाहिए। बहुत सही। फिर भी यहाँ पे ड्रिप इरिगेशन मैंने देखा कि लगा के रखा हुआ है, जो कि यहाँ पे फैला हुआ है काफी जगह पे।
जी जी।
तो यहाँ पे जो ये melia dubia है, इसको हर साल कोई रनिंग कॉस्ट नहीं है,
नहीं, बस इसको मेंटेनेंस पानी और थोड़ा सा खाद का है, बाकी स्प्रे और पेस्टिसाइड का कोई ज़्यादा रोल है नहीं, क्योंकि इसका पत्ता ही हमें पेस्टिसाइड के लिए यूज़ करते हैं।
कुछ नहीं, बस एक बार लगाओ धीरे धीरे बढ़ता है।
हम्म, नीम, ये नीम के पत्ते जैसी यूज़ होता है।
हाँ, malabar neem यानी कि नीम के पत्तियां वैसे भी हम उसी कैटेगरी का है, जैसे नीम होता है उसी कैटेगरी के।
जी जी जी, नीम कैटेगरी का ही है ये प्लांट।
साल इसमें हम मुर्गियां चरने के लिए छोड़ सकते हैं।
बाकी हाँ, बाद में अगर एक बार प्लांट बढ़ जाए, छाव हो जाए, तो हम अपने मुर्गी हो या कैटल हो, इनको गोट फार्मिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत जी जी जी।
हम्म, गोट फार्मिंग है, डेयरी फार्मिंग है, खुला जो हमारा मुक्त संचार गोट फार्मिंग होता है वो भी कर सकते हैं। खुले में बस बाउंड्री मार के इसके अंदर छोड़ सकते हैं, दिन रात इसमें रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है।
बाउंड जी जी जी, कोई दिक्कत नहीं है।
तो बस बरसात के लिए एक साइड में शेड करना चाहिए।
जी।
तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग सा फार्मिंग है। मुझे एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये पूछना है कि आ, हमेशा फार्मर के मन में ये सवाल आएगा कि ये वीडियो देख के कि यार एक प्लांट में जब बीस पच्चीस रुपए का लेता हूँ तो ये प्लांट मुझे कितने साल बाद हार्वेस्ट करना है, कितने साल बाद प्रॉपर इसको लगाना है, तो थोड़ा सा एक प्लांट के बारे में मुझे बताइए।
देखिए, द ये लगभग आठ से दस साल बाद हार्वेस्टिंग में आता है।
जी,
आठ से दस साल में इसका लगभग वजन तीन टन के आसपास तैयार हो जाएगा।
मतलब एक प्लांट जो है हाइट भी इसमें बीस पच्चीस तीस फुट तक फीट तक रहेगा, ये सब खत्म हो जाएगा और उसके बाद ये बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा।
पच्चीस तीस फीट है, ये बढ़ना शुरू हो जाएगा। अभी ये पाँच साल का प्लांट है, तो आप देख सकते हैं पच्चीस तीस फीट हाइट हो गई।
अच्छा,
अभी ये अंदर से भरना, इसका जो गर्थ है वो डेवलप होना शुरू हो जाएगा।
फूलना स्टार्ट हो जाएगा। और ये गर्त जब बन जाता है, जब इसका हार्वेस्टिंग होगा तो हमें हार्वेस्टिंग करते समय आ, कितना टन बोला पर प्लांट?
लगभग एवरेज तीन टन पर प्लांट का वेट निकलना चाहिए
अच्छा, एक प्लांट का हम हिसाब करते हैं, तीन टन हुआ हमारा एक प्लांट का वजन।
वज़न।
और पर किलो कैसे बिकता है ये?
आज आज ये पर टन का रेट आज का अगर आप गूगल करेंगे तो तीन हज़ार रुपया टन का रेट है।
हाँ। हम्म। मतलब तीन हज़ार इंटू तीन किया तो अच्छा नौ हज़ार हमें पर प्लांट का यील्ड मिलेगा।
नौ हज़ार रुपया पर प्लांट का आपको यील्ड मिलेगा।
और एक एकड़ में प्लांट कितने लगते हैं?
चार सौ प्लांट हमने लगाए हैं,
ठीक है तो चार सौ इंटू
नौ हज़ार रुपया प्लांट।
नौ हज़ार मतलब एक एकड़ का हम हिसाब निकालते हैं।
एक छत्तीस
छत्तीस लाख रुपए हुआ एक एकड़ का दस साल, ठीक है।
दस साल में तो लगभग साढ़े तीन लाख रुपया पर पर ईयर का इसका आपका इनकम आपके मिल सकता है।
ये मार्केट में बिकेगा पक्का?
जी, ये इसको काफ़ी ख़रीदार है, इसको इंडस्ट्रियल वेस्ट के लिए यूज़ होता है, कंबस्टिबल फ्यूल यूज़ होता है, फर्नीचर में फर्नीचर में यूज़ होता है, matchstick अपन जो माचिस लगाते हैं, paper industry में यूज़ होता है।
हम्म। बायोमास इसे कहा जाता है। हम्म। हम्म।
तो इसका ख़रीदार तो बहुत अच्छे से मिल जाएगा।
हाँ वैसे भी नॉर्मल हम अगर बाजार में जाते हैं तो नॉर्मल लकड़ी हमें एक किलो तीन रुपए चार रुपए मिलती है, वैसे ही इसका रेट है और ये बढ़ते ही जाएगा।
तीन चार रुपये मिलती है, उसका रेट है, बढ़ते ही जाएगा।
और इसको ये सबसे बढ़िया है कि इसको चोरी वोरी कोई संबंध है नहीं।
तो इसको बहुत प्रोटेक्शन की ज़रूरत जी जी
हम चंदन वगैरह लगाते तो चोरी होने की संभावना होती है, उसमें ध्यान रखना है, इसमें तो वैसा कुछ सिस्टम है नहीं, एक बार लगा दो सीधा हार्वेस्टिंग पे।
जी, मेंटेनेंस कोई है नहीं। इसका और एक फ़ायदा हो सकता है, इसके जो पत्ते हैं इनका जो पाउडर बना के हम मार्केट में बेच सकते हैं, फंजीसाइड के लिए काफ़ी यूज़ होता है।
हाँ। फंजीसाइड के लिए इस्तेमाल हो सकता है।
तो ये पत्तों को प्रोसेस करके हम उसका इनकम और बढ़ा सकते हैं, ये ये करके।
काफ़ी इंटरेस्टिंग फार्मिंग है।
हम्म, बहुत बहुत।
तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये melia dubia की जानकारी कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। हम एक एक कोने में घूम के आपके लिए नया नया कंटेंट लेके आ रहे हैं। आप बस शेयर करना और कमेंट करना कि आपको और किस बारे में वीडियो चाहिए। और मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.